हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल, स्पेंड वाइसली, दोस्तों, SBI ने SBI कैश्वेक कार्ड लॉंच किया था, सेप्टेंबर 2022 में, और इतनी अन्बिलीवबल कैश्वेक रेट्स के साथ लॉंच किया था, कि लॉंच होते ही ये कार्ड जो है, बहुत ज्यादा डिमां बदलाव किये जा रहे हैं, उसमें रेडेक्शन किये जा रहे हैं, और यही नहीं कुछ important benefits भी जो है, वो permanently discontinue किये जा रहे हैं, दोस्तों, आज के इस वीडियो में SBI cashback credit card में क्या बदलाव आने वाले, उन सबको समझेंगे, उसकी जो existing benefit है, उसको समझेंगे, और साथ ही य इंगेस के बाद के SBI का cashback credit card आज भी सबसे बहतरी cashback credit card है या नहीं है, अगर नहीं है, तो इसके बदले में कौन सा और cashback credit card लेना चाहिए, या फिर SBI के cashback credit card को बंद करके permanently कोई और cashback credit card लेना चाहिए, इन तीनों ही scenario को हम लोग detail में analyze करेंगे और जानेगे कि best cashback बाने क के लिए कौन सा credit card का combination जो है, वो best है, दोस्तों हाली में spend weekly का एक micro site लाँच किया था और नए credit card पर जो भी offers रहते हैं, lifetime free credit card के या free Amazon gift card के joining के टाइम पर उस तरह के सारे offers इस micro site पर एक साथ listed रहते हैं, और यहीं ने जितने भी popular credit card से उनको apply करने का जो link है, वो भी इस micro site पर दिया हुआ है, उसको जरूर विजिट कीजिए, उसका link में एक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और एक ही जगह पर आपको सारे offers देखने को मिल जाएगे, चलिए दोस्तों बात करते है, SBA के cashback credit card की जो current benefit है, उसकी और उसके बाद हम बात करें कि इसमें क्या changes किये ज मिलता है, up to 10,000 रुपीज पर statement cycle, मतलब यह हुआ कि महिने में 2,000 रुपया तक कर आपने spend किया है online, तो आपको real 5% का cashback देखनों को मिलता है, कुछ online categories से जिस पर 1% का cashback मिलता है, उसमें utility bill payment शामील है, mobile का recharge शामील है, mobile का bill payment शामील है, insurance का payment शामील है, NPS, train ticket, fast tech recharge और government related payments, उन सब पर आपको 1% का real cashback मिलता है, without any upper capping और इसके अलावा इस credit card को आप कहीं भी use किजिए offline, तो आपको 1% का real cashback without any upper limit मिल जाता है, fuel पर इसमें कोई cashback नहीं मिलता है, rent wallet loader, EMI पर भी इसमें कोई cashback नहीं मिलता है, इसके अलावा इस credit card के साथ में साल में 4 domestic airport lounge access भी आपक किया है, कि SBI के जो cashback credit card के benefit से, उसमें 1st May 2023 से, मतलब आज से करीब एक महीने बाद, बहुत सारे changes आने वाले, और बात करते ही, हो changes क्या है, सबसे बड़ा change तो दोस्तों यह है कि 1% online payment पर जो cashback मिलता था, उसमें जो भी categories थी, जिसमें utility bill payments, mobile recharge, mobile car bill payments, NPS, train ticket, insurance, government payments और fast take, उन सब पर 1st May से 1% का जो cashback मिलता है, वो भी नहीं मिलेगा, मतलब zero cashback इन सारी categories पर आपको मिलेगा, और existing जो zero cashback वाली categories थी, जिसे rent, fuel, wallet load, EMI, इसके अलावा इसमें jewelry को भी शामिल कर दिया गया, मतलब jewelry पर पहले जहां 5% तक का cashback मिल जाता था, वहाँ पर अब कोई cashback नहीं मिलेगा, मतलब SBI योनों से बहुत लोग Amazon का gift card लेते थे 5% के cashback के साथ, अब Amazon के gift card पर भी कोई cashback अब नहीं मिलेगा, school fee और education fee पर भी अब तक 5% का cashback मिलता था, वो भी अब नहीं मिलेगा, मतलब zero cashback मिलेगा, education से related spend per, इसके अलावा बाकी जितनी भी online categories से चाहे वो flip card हो Amazon है, कोई भी popular online site हो, या फिर कोई third party site हो, वहाँ पर सब जगा आपको 5% का cashback मिलता रहेगा, बट एक बड़ा बदलाव ये किया गए दोस्तों, अभी तक आपको unlimited cashback मिलता है, मतलब 10,000 तक का तो limit जो है, online spend पर 5% cashback पर है, और 1% cashback पर कोई limit नहीं है, बट अभी एक overall limit cashback मिलेगा, इसका मतलब ये हो गए है कि दोस्तों 5% वाली categories मतलब जो online spend है, वो अगर महिने में एक लाट विपे तक आप करेंगे तो उस पर आपको पूरा 5% cashback मिलता रहेगा, उससे beyond आपको कोई cashback नहीं मिलेगा, otherwise 1% वाली categories पर भी आप spend करते हैं, तो कुल मिला के सब cashback मिला के total 5000 का cashback मिलेगा, online, offline सबतर के spend पर किसी भी statement cycle में, और एक सबसे important benefit जो पूरी तरह से discontinue कर दिया गया है, दोस्तों वो है airport lounge access, airport lounge access जो मिलता था, वो first में से पूरी तरह से discontinue कर दिया गया है, अब आप इस credit card को use करके domestic airport lounge का जो access है, वो नहीं कर पाएंगे, कार की fee की बात करें तो दोस्तों, इसकी जो joining fee है, वो है 1179 रुपीज GST मिला के, और इसकी जो renewal fee है, वो भी है 1179 रुपीज GST मिला के, but 31st March 2023 तक जो भी इस credit card को apply कर रहे थे, उनको first year की fee wave off कर रही थी, मतलब first year कोई fee नहीं लग रही थी, अब यह first year fee का offer भी खतम हो चुका है, मतलब first April 2023 से जो भी इस credit card को apply करेगा, उसको 1179 रुपीज की joining fee जो है, वो भी pay करनी पड़ेगी first statement के साथ, एक साल खतम होने के बाद आपको every year 1179 रुपीज की renewal fee पे करनी होती है, बड़ साल में 2 लाक रुपीज से ज़्यादा के spend किया, तो आपको renewal fee पे नहीं करनी होती है, वो fee wave off हो जाती है, तो दोस्तों ये थे SBA cashback card के जो existing benefits है और उसमें जो changes किये जा रहे हो, अब बात करते हैं कि क्या इन changes के बाद में ये card अभी भी सबसे बहतरीन cashback credit card है या नहीं है, दोस्तों इस credit card का जो सबसे बड़ा USP हो है online spend, और online spend की बात करें तो दोस्तों अभी भी सारे जो retail online merchant से चाहे वो flip card हो, amazon हो या बिग basket हो, या Tata Click, Mintra, Ajeo और भी कई सारी sites रहती है, individual brands की, जिस पर कई बार हम लोग spend करते हैं, उन सब पर इस credit card से 5% का real cashback अभी मिलता रहेगा, और अभी भी इसकी जो monthly cashback की limit है, वो 5000 रुपीज की है, मतलब आप सिर्फ इसको online spend के लिए इस card को रखते हैं, तब भी 1,00,000 रुपय से अगर उन से compare करें, तो Access Bank का जो flip card credit card है, वो आपको मिंतरा पर flip card पर 5% का unlimited cashback देता है, कुछ partner sites पर 4% का cashback देता है, बाकी सारी sites पर आपको 1.5% का ही cashback मिलता है, Amazon Pay credit card की बात करें तो दोस्तों, वो 5% का cashback ज़रूर देता है, बट वो सिर्फ Amazon पर देता है, वो भी Amazon Pay के balance के form में, और वो भी तब जब आपने Amazon की prime membership ले रखी हो, जो 1500 रुपिय की हो चुकी है, एक advantage Access Bank के flip card credit card के साथ दोस्तों, यह है कि उसकी जो fee है, वो 589 रुपिय से GST मिला के, बट इस card की जो fee है, है cashback card की, वो इससे double है, HDFC bank का millionaire credit card की बात करें तो दोस्तों, वो popular 10 site पर 5% का real cashback देता है, बट इस चो cashback की upper limited वो बहुत कम है, 1000 रुपीज पर मन्त का ही आपको इसमे cashback मिल पाता है, तो अगर आपका 20,000 रुपीज तक का ही spend down popular websites पर तो शायद millionaire credit card आपको इसमें बहतर लगएगा, क्योंकि millionaire credit card lifetime free पाना काफी easy है, तो मेरा conclusion दोस्तों ये है कि अगर आपका online spend काफी ज्यादा है, मतलब 20,000-30,000 रुपीज से ज्यादा का है, तब आज भी आपको SBA का cashback credit card beneficial लगेगा, क्योंकि ये 1179 रुपीज की जो fee है, वो आपकी एक ही महिने में recover हो जाएगी, क्योंकि monthly cashback limit यापर 5,000 रुपीज की है, बट दोस्तों कुछ particular spends के लिए ये credit card आप बिल्कुल भी useful नहीं रहा है, specially utility bill payments के लिए और lounge access के लिए, utility bill payments के लिए अगर आपके पास ATL की services है, तो Axis Bank का ATL credit card आप ले सकते हैं, क्योंकि इक सिर्फ ATL के payments पर ही आपको 300 रुपीया पर मन 25% की rate से cashback दे देता है, तो उसकी ज दे सकते हैं, offline spend और utility bill payments के लिए, और Axis ATL credit card और Axis Ace credit card दोने के साथ, domestic airport lounge access भी आपको मिल जाता है, तो आप ये combination try कर सकते हैं, SBA का cashback credit card और Axis Bank का Ace credit card, या फिर SBA का cashback credit card और Axis Bank का ATL credit card, तो आप SBA के cashback credit card के साथ में एक additional credit card रख सकते हैं, जिसमें या तो Axis Bank का ATL credit card हो सकता है, या फिर Axis Bank का Ace credit card हो सकता है, Axis Bank का Airtel Credit Card रखते हैं तो उसको आप Utility Bill Payment के लिए यूज कीजिए, Domestic Airport Lounge Access के लिए यूज कीजिए और बाकि सारा Online Spend पर आप HBI का Cashback Credit Card यूज कर सकते हैं Offline Spend पर भी Axis Bank का Airtel Credit Card यूज कर सकते हैं कि उसकी जो 1% की Cashback Rate है Offline Spend पर उस पर कोई Upper Limit नहीं है अगर आप Axis Bank का Airtel Credit Card ले पाते हैं तो वो भी एक बहुत ही अच्छा combination हो जाता है क्योंकि Utility Bill Payments पर वो आपको 5% का Cashback देता है वहाँ पर भी आपको Airport Lounge Access देखने को मिल जाता है और Offline Spend पर वो आपको 2% का Unlimited Cashback देता है बट अगर आपका Online Spend बहुत ज्यादा नहीं है और 1179 रुपीस की जो annual fee है इस credit card के साथ वो अगर आप Recover नहीं करने वाले हैं तो एक alternate combination यह हो सकता है कि आप Axis Bank का Flip Card credit card अपलाई कीजिए उस credit card के साथ Joining Offer के form में आपको 500 रुपे का gift voucher मिल जाता है और अगर आप इसको cash करो app के थूपलाई करते हैं तो वहाँ पर भी आपको 750 रुपे का Amazon का gift voucher मिल जाता है तो 750 प्लस 500 रुपे का gift voucher टोटल 1250 रुपे के ते gift voucher जोइनिंग benefit की form में मिल जाते हैं इससे उसकी दो साल की पूरी जो फी है 590 रुपे की वो पूरी record हो जाती है मतलब दो साल तक तो ये credit card आपको लगबर free पड़ता है तो उन दो साल के लिए इस credit card को use कर सकते है flip card, mintra और कई सार जो partner sites से उन पर बाकि सारा online portals पर भी और offline spend पर आपको 1.5% का unlimited cash back देता है इसी के साथ ICIC Amazon Pay credit card भी आप रख सकते हैं जो lifetime free है और prime membership होने पर आपको 5% का Amazon पर भी वो cash back देता है और अगर आपका spend जो है monthly 20,000 तक का ही है तो HDFC का millionaire credit card आप रख सकते हैं अगर वो lifetime free मिल रहा है तो दोस्तों यह थे कुछ alternatives जो आप try कर सकते हैं SBA Cashback credit card के devaluations के बाद वीडियो अच्छा लगा और informative लगा तो उसको like कीजिए चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो चैनल को भी subscribe कीजिए Thank you, bye